Hello everyone, you are most welcome on my YouTube channel, my name is Lakshmi Shankar SCRP page पे rank कराने के लिए हम रोग content write करते हैं, on page SEO करते हैं, back linking बनाते हैं, बहुत सारे टेक्निक यूज करते हैं, on page करते हैं, off page SEO करते हैं, technical ratio का पूरा ध्यान रखते हैं तो यह सारे हम रोग technique अपनाते हैं, so that कि हम लोग का जो भी web page है या website है, तो CRP के CRP page यानि search engine result pages पे top में rank करें तो क्या किवल यही तरीके हैं कि मतरब technical SEO कर लिए, on page office, back linking बना लिए, क्या यही सारे तरीके हैं कि इनके तुरू आप अपने web pages को rank करा सकते हैं, या इसकी अरावा और भी तरीके हैं तो उन्ही सारे तरीकें को हम लोग आज discuss करने जा रहा हैं कि कैसे आप अपने website को और भी तरीके से Google के CRP page पे, search engine result pages पे rank करा सकते हैं और कैसे आपकी website की traffic और बढ़ सकती है, तो CRP's के बहुत सारे features ऐसे ही होते हैं जो की हम लोग अभी देखेंगे, जिसमें एक feature होता है knowledge और panel graph, तो knowledge panel graph यदि आपको देखना है आप Google में जाएंगे, कोई भी इस type का जो आप देखते हैं starting में किसी भी personalities के बारे में या कोई इसे person के बारे में तो इसे बोड़ते हैं knowledge graph जहां पर एक ही जगा सारे information दी हुए होती है, तो इस तरीके से knowledge graph बना करके भी अपने pages को rank कराया जा सकता है, इसके अरवास जो और होता है second पे feature snippet, feature snippet में आप जैसे यहाँ पर मैंने digital marketing tips यहाँ पर सर्च डाल रहा है, तो यह जो देख रहे हैं यह आता है feature snippet में, इस तरीके के जो आते हैं आप सोच होगे हैं आपका, आपकी website यहाँ पर feature snippet में आ जाती है, तो बहुत high chances होते हैं कि कोई भी user इस first वाले पे click करेगा और आपके website पे जाएगा, तो feature snippet के तरू भी आपको बहुत सारा traffic आ सकता है, next one is people ask for, तो people also ask, आप देखें कि कोई भी यहाँ पर जब query करते हैं, तो यहाँ पर Google हमेशा दिखाता है, people also ask, यह है digital marketing tips का देखिए, तो यहाँ पर दिया हुआ है, what are seven seeds of digital marketing, तो इसको भी user हो सकता है, create कर सकते हैं, यहाँ देखें, India times का, यह page rhyme कर रहा है, next one is, what are the five key of digital marketing, तो ऐसे रूप सर्च करते हैं, तो हो सकता आप देखो, आप यहाँ पर rank कर रहा है, rveloppco.com, ऐसे ही next one, यह है linkedin.com, तो ऐसे ही आप देखेंगे, इसमें बहुत सारे हैं, मेरे चिम्प यहाँ पर rank कर रहा है, ऐसे ऐसे में three pieces, यहाँ पर आप देखोगे, तो टोस्ट, studio.com rank कर है, तो ऐसे आप देखोगे, कि आप भी यदि इसमें people also ask में आपकी website rank होती है, तो chances would be high, कि कोई भी उस पर कोई user click कर करके, और आपके website पे जाएगा, next one is image video search, image video search में क्या होता है, actually में keyword आप देखते हैं, यहाँ पर जब search डालते हैं, तो all में सारी चीज़ें दिखाती है तो क्यों यही नहीं होता है, इसके आप बहुत सारे ऐसे होते हैं, images में भी आपके image rank करते हैं यहाँ पर, और videos में जाते हैं, तो videos में rank करते हैं, images, videos के रिज़े से images की बात हम रोग कर रहे हैं, तो Pinterest पे आपको अपने images डालने चाहिए, वहाँ से बहुत ज़्यादा rank होने के chances होते हैं, videos में आप जो भी content बना रहे हैं, जो write कर रहे हैं, उसका कुछ, यदि आप totally मतरम video platform पे नहीं है, तो जो भी आप blog write कर रहे हैं, website बना रहे हैं, उसके जो main सी हैं, उसका आप एक छोटा सा वीडियो बना करके, उसको भी आप upload कर सकते हैं, तो इस तरीके से यहा पे भी rank करती हैं, website और यहां पे भी रोब जाते हैं, और इस पे लिए, आप support that images में जाएं, यह देखेंगे, आप different, different images, like marketing, insider group, gardener, LinkedIn, corona, POS, यह rank कर रहे हैं, तो यह सारे different, different, different websites से ही यहां आती हैं, तो इनको भी click करके लोग आगे जाते हैं, और इसके तरू भी आती है, traffic website पे, next one is video crossers, video crossers में आप वो जैसे कि, आप जब कोई भी उपर search डारते हैं, तो कुछ इस type के भी videos आते हैं, तो यह video crossers में आते हैं, and top stories, top stories, जैसे आप suppose that मैंने यहां पर डार दिया है, रतन टाटा, और देखेंगे कि यहां पे top stories दिखाता है, तो ऐसे भी top stories में भी साइट्स हैं, NDTV, the Indian Express, Money Control, DNA, सारे different different websites, top stories में इस keyword पे rank कर रहे हैं, इसके बाद rich snippets, rich snippets को आपको देखना एक्जामपर, तो जैसे मैंने यहां समोसा recipe type कर दिया है, इसमी जो यहां पर आता है recipe section में, यहां ऐसे ही और कोई भी चीज़ आप सर्च डारते हैं, और यहां पर इसे दिखाता है, आप देखेंगे कि यहां पर वीडियो एक छोटा सा है, यहां पर reviews mentioned है, तो यह सारे जो कितने minutes लगते हैं, यह सारे जो आते हैं, यह recipes के अंदर आते हैं, यह rich snippets के अंदर आते हैं, तो इस पर यदि rank करता है, तो इसमें क्या होता है, कि यूजर को यह ज से ज्यादा होते हैं, कि यूजर ने इस पर click करकर के जाता है, rich snippets के बाद हम लो discuss कर रहते हैं, Google My Business Listing, actually में होता है कि बहुत रोग अपना business, जो कि locally जिनका business होता है, और चाहे grocery shop के बाद करें, studio की बाद करें, या dental clinic की बाद करें, तो आयसे बहुत सारे business owners होते हैं, जिनके websites तो होती हैं, लेकि उनको यह नहीं पता होता है कि Google My Business पर listing करने का क्या benefit होता है, इसका बहुत ज्यादा benefits होता है, अब देखिए, मैं यहाँ पर जाता हूँ, और simply search कर दिया है, photo studio near me, आप देखेंगे कि जो भी nearby जितने भी होंगे, वो सारे के सारे यहाँ पर दिखाते है कहां से आ रहे हैं, सारे Google My Business listing में, यह listed हैं, वहाँ पर जाकर लोग registered किये हुए हैं, तब यहाँ पर दिखा रहे हैं, तो यहाँ पर आप भी अपने website को list कर सकते हैं, and last one is add, add के थुरू भी आपका, जो add होता है, वो top में आता है, जब search कोई भी डालता है user, तो उसके थुर भी आप अपने website पर traffic ला सकते हैं, तो यह रही बात SERP के different features, अब यह सारे features, जो भी अभी हम लोगों ने discuss किये, वो चाहे knowledge graph की बात करें, features snippets, people also are, top storage, rich snippets, google my business, यह सारे जितने भी हैं, like feature snippets, knowledge graph, top storage या rich snippets, इन सब को आप भी अपने website पर apply कर सकते हैं, through schema markup, मैंने schema markup का पूरा detailed video बनाया हुआ है, उसका playlist है, वहाँ पर आप जाएंगे, वहाँ पर detail में देखेंगे, तो इस सारी चीज़ें आप भी अपने website के रिए बना सकते हैं, और chances हो सकता है, यादी आप सही से उसको बनाए, सही से use करें, तो यह भी chance होगा कि आपकी website कुछ महीनों में, कुछ दिनों में, CRP page पे rank करने रगेगी, इन सारे features में, तो एक तो तरीका है है, कि मतलब हम लोग जब website बनाते हैं, तो on page करते हैं, back linking करते हैं, इस सारी चीज़ें करते हैं, लेकिन उसकी यह सारे तरीके होते हैं, जिससे कि आपकी website के rank होने के और chances बढ़ जाते हैं, तो क्यों आप यह भी चीज़ों को apply किजिए अपने website पे, और अपने website पे traffic और लाइए, और अपने website के pages को या पूरे website को rank भी करा सकते हैं, CRP page के top, तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर हम रोग नेक्स्ट वीडियो में डिसकस करेंगे नेक्स्ट टॉपिक को, थैंक्यू, थैंक्स फॉर वाचिंग।